अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद उस्मान Careers Help Desk की जानिब से, और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अंडर ग्रेजुएट Scholarship जो 2021 Scholarship in Singapore जो Nanyang Technological University की तरफ से अनाउंस किया गया है उसमें आप लोग कैसे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं माज़रत करना चाहूँगा कि मैं काफ़ी दिनों से आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना सका, तो आज ही मुझे टाइम मिला तो मैं सबसे पहले वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड करने लगा हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप लोग अपनी एप्लीकेशन को सक्सेसफुली सबमिट कर सकें। तो Fully funded Scholarship है, तमाम नेशनैलिटीज़ जितनी भी दुनिया में कंट्रीज़ हैं तमाम लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं अंडर ग्रेजुएट डिग्रीज़ के लिए। मीन्स जिसके पास 12 ईयर इंटरमीडिएट ए लेवल की जितने पास डिग्रीज हैं वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं और जो Scholarship की वैल्यू होगी वो आपकी तमाम जितने भी एजुकेशनल एक्सपेंसेस होंगे वो कवर्ड किए जाएंगे, इंक्लूडिंग मंथली स्टाइफंड। और इसकी जो डेडलाइन है वो है 21 फरवरी 2021। तो इसका जो प्रोसीजर है वो आपको careershelpdesk.com की वेबसाइट पे ऑलरेडी आप लोगों ने रीड आउट कर लिया होगा, लेकिन मे भी आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही हो कि आप लोगों ने इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप लोगों ने कैसे अपनी एप्लीकेशंस को सबमिट करना है। तो चलिए सबसे पहले आपने क्या करना है, www.careershelpdesk.com आपने सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आप यहाँ पे मल्टीपल Scholarships देख सकते हैं। आप home, scholarships wise, group wise, jobs कुछ भी देख सकते हैं और इसके बेल आइकन के बटन को क्लिक करना ना भूलिएगा। तो जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आते हैं, इस वेबसाइट पे आने के बाद आपने जो पोस्ट ओपन करनी है वो है scholarships in Singapore fully funded scholarship। आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने एक सेपरेट पोस्ट ओपन होती है कंप्लीट डिटेल के साथ कि जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ब्रीफ डिस्क्रिप्शन से स्टार्ट हुई है कि ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, यूनिवर्सिटी कौन सी है, डिपार्टमेंट कौन कौन से हैं, कोर्स लेवल कौन सा है, Fully funded है, ऑनलाइन आपने अप्लाई करना है, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं और डेडलाइन 21 फरवरी 2021 है। तो इसको स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी, Careers Help Desk YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, Careers Help Desk Facebook group को ज्वाइन करना ना भूलें और Careers Help Desk website को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके अलावा जितने भी आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि सिर्फ Careers Help Desk ही आपको प्रॉपर गाइडलाइन के साथ बताएगी कि आप लोगों ने कैसे अपनी एप्लीकेशन को सबमिट करना है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर सबसे पहले आते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसा कि आपको पता है कि ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए है, तमाम जितने भी कंट्रीज़ के लोग हैं इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास एटलीस्ट 12 ईयर एजुकेशन या इसके इक्वलेंट कोई एजुकेशन होनी चाहिए अंडर ग्रेजुएट्स एडमिशन के लिए।
इसके अलावा जो मेन इंपॉर्टेंट बात है वो लैंग्वेज रिक्वायरमेंट। क्या लैंग्वेज रिक्वायरमेंट है? हाँ बिल्कुल, इस यूनिवर्सिटी के अंदर लैंग्वेज रिक्वायरमेंट है। स्टूडेंट्स जिनके पास आइट्स, टफल, सैट या इसके अलावा कोई टेस्ट होगा तो उनको प्रेफर्ड किया जाएगा। तो ये है जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। इसके अलावा अगर आप दूसरे मल्टीपल स्कॉलरशिप देखना चाहते हैं तो आप इन लिंक्स पर क्लिक कर सकते हैं। Under graduates, master, internationals, PhD, जो भी आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे इस तरह से भी स्कॉलरशिप्स मिलते चले आएंगे। तो अवेलेबल फील्ड्स, किस किस फील्ड में आप अप्लाई कर सकते हैं, जो जनरल डिस्क्रिप्शन है जो आप लोगों ने भी रीड आउट कर ली होगी। जो मेन कंटेंट है इस वीडियो का वो ये कि आप लोगों ने अप्लाई कैसे करना है, आप लोगों को एडमिशन्स के जो पोर्टल हैं वो कहाँ से मिलेंगे। तो जो फील्ड्स हैं वो अकाउंटेंसी, बिजनेस, आर्ट्स, ये आपने ऑलरेडी पढ़ ही ली होंगी। मेरा नहीं ख्याल कि मुझे यहाँ पे रिपीट करना चाहिए क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। तो अब हम आते हैं how to apply में कि आप लोगों ने इसमें आखिर अप्लाई कैसे करना है। तो इसमें अप्लाई करने के दो स्टेप हैं। सबसे पहले आपने यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे एडमिशन के लिए अप्लाई करना है, जिसके लिए आपने इस लिंक पे क्लिक करना है, click here to apply online। तो आपने इसके लिए अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपने वेट करना है जब तक आपको एडमिशन ऑफर नहीं होता। जब यूनिवर्सिटी आपको एडमिशन ऑफर कर देती है, कंडीशनल या अनकंडीशनल, उसके बाद आपने जो है स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करना है। अब कंडीशनल या अनकंडीशनल क्या होता है? मीन्स फॉर एग्जांपल कि आपकी कंप्लीट एप्लीकेशन है लेकिन आपके पास इस वक्त आइट्स नहीं है, तो जो वो आपको एडमिशन ऑफर करेगी वो आपसे रिक्वायर्ड करेगी कि आप जो है हमें आइट्स दें या आपका जो इंग्लिश सर्टिफिकेट है वो इनफ है। अगर वो आपसे आइट्स मांगती है या कोई और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स आपसे जो है वो अपील करती है तो उसका मतलब होता है कंडीशनल ऑफर। अगर तो वो आपसे कुछ नहीं मांगती और आपको एडमिशन ऑफर कर देती है तो वो अनकंडीशनल ऑफर होता है। तो जैसे ही आपको एडमिशन ऑफर हो जाएगा उसके बाद आपने इस स्टेप 2 पे आने के बाद आपने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है। ये मैं वन बाय वन आपको बताता हूँ कैसे करना है। जो डॉक्यूमेंट्स होंगे आप लोगों को कौन कौन से चाहिए, identity documents mean passport international students के लिए होता है, एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, आपका स्टेटमेंट ऑफ पर्पस या मोटिवेशनल लेटर और लैंग्वेज प्रूफ आपने देना है। बेनिफिट्स क्या होंगे, जैसा कि आपको बता दिया गया, Fully funded scholarship है, आपकी ट्यूशन फी कवर होगी, आपको लिविंग अलाउंस दिए जाएंगे जो कितने होंगे $6,500 सिंगापुरियन डॉलर आपको पर एकेडमिक ईयर दिया जाएगा एकेडमिक, और आपको अकोमोडेशन अलाउंस भी दिए जाएंगे $2,000 पर एकेडमिक ईयर। इसके अलावा जितनी भी सपोर्ट होगी वो आपको कंप्लीट दी जाएगी, मीन्स के Fully funded scholarship है। अब अगर आपने इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट को देखना है तो आप इस लिंक पे क्लिक करने के बाद click here to see the official announcement, आप इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट की जो स्कॉलरशिप की जो है उसको आप रीड आउट कर सकते हैं। तो अब ये था हमारी मेन कंप्लीट पोस्ट, लेकिन जो मेन पार्ट है वो ये कि आपने इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो उसके लिए हमारे पास दो स्टेप्स हैं, आपको बता चुका हूँ। सबसे पहले आपने click here to apply online, आपने एडमिशंस के लिए अप्लाई करना है।
और इसकी जो है एप्लीकेशन फ़ी भी है जो आपने पे करनी है $30 US। मेरा नहीं ख्याल ये बहुत ज़्यादा है, आप लोग जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत मेरे ख्याल से 3000 आपकी बनती होगी या मैक्सिमम 4000 बन जाएगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपके पास प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग है, अच्छे मार्क्स हैं, तो आप इसको पे करें $30, 3000 4000 की परवाह ना कीजिएगा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, click here to apply online. जब आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह से कोई डिटेल आती होगी जो बड़ी कंफ्यूज है, जो आपको कंफ्यूज कर देती है या कंफ्यूजन क्रिएट करती है कि ओह सर ये हम कहाँ पे आ गए, हमने क्या करना है, ये तो बड़ा कुछ लिखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, इस यूनिवर्सिटी ने group wise mean country wise जो है कुछ एडमिशन्स के ऑनलाइन पोर्टल्स को ओपन किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक here for Singaporean, जो Singapore के हैं वो अप्लाई करेंगे, डिप्लोमा अवार्डेड बाय फलां university, click here for international, click here फलां। और आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे click here for internationals and other qualifications, जिसके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंडिया स्टैंडर्ड 12, जो पाकिस्तान है वो भी इंडिया स्टैंडर्ड 12 के अंदर आता है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से ये इंटरनेशनल अंडर ग्रेजुएट एडमिशन्स आ जाता है, इंटरनेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशंस, जहां पे आप देखेंगे कि तमाम कंट्रीज़ की लिस्ट भी यहाँ पे गिवन होगी। वो कहाँ पे होगी अब वो मैं आपको दिखाता हूँ। जब आपने उस पर क्लिक किया, उस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आते हैं how to apply, minimum criteria, fee, scholarship instructions to apply, use to applications, ये आपके पास सब कुछ आ गया। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं, देखें करने के बाद जब आप एट the and पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको कंट्री वाइज डिटेल मिलेगी और उनकी डेडलाइन मिलेगी। ये यूनिवर्सिटी की डेडलाइन है, Scholarship की डेडलाइन नहीं है। Scholarship की डेडलाइन आपको बता दी गई है, वो है 21 फरवरी 2021। तो आप यहाँ पे इसको लिस्ट में देखें, अमेरिकन हाई स्कूल, ऑस्ट्रेलियन, ऐसे नीचे चले जाएं, नीचे चले जाएं, जाते रहें जाते रहें, तो आपको यहाँ पे एक चीज़ मिलती है, all other international qualification not listed above. देखें ना, यहाँ पे कुछ ये गिवन है, ताइवान, फिलीपीन, म्यांमार, सब कुछ, इंडिया। यहाँ पे कुछ उन्होंने बताया all other international qualification not listed above, जिसके अंदर ये पाकिस्तान का जिक्र भी है। इंडिया के लिए यहाँ पे आपको ऊपर मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। जो इंडियन स्टूडेंट्स उसको फॉलो कर रहे होंगे वो इस लिंक पे क्लिक करके क्वालिफिकेशन या रिक्वायरमेंट को रीड आउट कर सकते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं वो लोग इस क्लिक पे करके ऑल अदर इंटरनेशनल क्वालिफिकेशन, जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पोर्टल आता है और इस पोर्टल पे आने के बाद मीन्स ये पेज आने के बाद आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशंस या रिक्वायरमेंट बता दी गई हैं कि कितने मिनिमम ग्रेड्स होने चाहिए। एप्लीकेशंस लिंक तो सबके आपको टॉप पे मिलेंगे, कहाँ पे होंगे वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप आते हैं, अगर आप पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान पे आप आने के बाद यहाँ पे ये देखें पाकिस्तान हायर सेकेंडरी स्कूल, तो आपके पास एटलीस्ट 85% एग्जाम मीन्स 85% मार्क्स होने चाहिए अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं। अगर आपके 85 या 85 से अबव होंगे तो आपके चांसेस ज़्यादा होंगे। तो ये था जनरल क्राइटेरिया। अब इसमें अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने का तरीका जो है आपको टॉप पे ही मिल जाएगा। जैसा ही हम इस पे आए थे, यहाँ पे आप देखें ये इंटरनेशनल्स था और यहाँ पे ये आपने इसको ओपन किया, यहाँ पे ये लिखा हुआ इंस्ट्रक्शंस आप देखेंगे रहा, use the correct application for the observe deadline। तो ऐसे ही जब आप इस पे आए इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पे आपने यहाँ पे आके क्लिक किया, यहाँ पे आने के बाद आपने क्लिक करना है यूज़ the correct application. जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये सब कुछ आ जाता है। ये आने के बाद आपने पाकिस्तान पे क्लिक किया, फॉर एग्जांपल ऑल अदर पे चले गए। ऑल अदर पे जाने के बाद ये सेम वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोग कैसे क्लिक करेंगे। तो जब आप ऑल अदर्स पे आए, जैसा कि यहाँ पे आप पाकिस्तान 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 पाकिस्तान, कहाँ पे अभी पाकिस्तान, तो आप इसको देखते हैं यहाँ पे ये सारा कुछ आपको मिल जाता है। ये है पाकिस्तान हायर सेकेंडरी स्कूल। तो आप नीचे जाते हैं, नीचे जाने के बाद आप ये देखेंगे entrance examination, note requirement, apply for the admission। अगर आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं then भी ओके है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने जो है ये देखेंगे एडमिशन फॉर्म ओपन हो जाता है। This form is applicable only to the students with other international qualifications। आप इसको रीड आउट करेंगे, ये रहा the application is now open। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इंटरनेशनल्स वाला पेज ओपन होता है जिसको आपने एप्लीकेशन स्टार्ट कर देनी है। ये देखें यहाँ पे ये आपके सामने लिंक होगा, ये मैंने वैसे ऑलरेडी ओपन किए हुए थे लेकिन आपको दिखा दिए हैं कि आप लोगों ने अब इसको कैसे ओपन करने हैं। तो जैसे ही आपके पास ये आता है मींस अदर्स पे आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन है जिसके अंदर कुछ मांगा हुआ है, क्या है, personal information, choices of program, educational qualifications, achievements, other information and declaration form। ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको आपने फिल करना है और अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। अब मैं आपको वन बाय वन बताता चला जाता हूँ, वैसे तो ये बड़ी लेंथी हो जाएगी लेकिन मैं कुछ बताता जाता हूँ ताकि आप लोग जो है इसको कर सकें। तो यहाँ पे आपका फुल नेम है, जैसा कि यहाँ पे गिवन नेम, लास्ट नेम, ये आपने पासपोर्ट के हिसाब से करना है। मैं बस जो है ना रैंडमली ABC लिखता जा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों ने यहाँ पे अपना नेम लिखना है, first name, last name, surname जो भी है, पासपोर्ट, आइडेंटिटी कार्ड नंबर जो भी आपका है 1 2 3 4 5 मैंने लिख दिया। आपने यहाँ पे अपना जो है आईडी कार्ड जो आपका पासपोर्ट नंबर होगा आपने वही लिखना है। फॉरेन आइडेंटिफिकेशन फॉरेन आपने इसको छोड़ देना, ये कंपलसरी नहीं है। Are you a Singaporean? No, आपने इस पर क्लिक करना है क्योंकि आप इंटरनेशनल्स हैं। ओह सॉरी, आपने नो पे क्लिक करना है। ओके, या नो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपनी नेशनैलिटी चूज़ करेंगे जो भी आपकी है, पाकिस्तान, इंडिया, जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं। जेंडर आपका क्या है, मेल फीमेल, आप वो चूज़ करेंगे, मेल फीमेल आपने चूज़ कर लिया। यहाँ पे कंट्री रिलीजन आ गया। ये देखें ना, ये आपका पेज अपडेट कर रहा है। जैसे ही आप कोई चीज़ चूज़ करते हैं तो वो आपका पेज अपडेट कर देता है। फॉरेन रिलीजन आपका क्या है, आप यहाँ पे अपना रिलीजन चूज़ करेंगे, हिंदू, मुस्लिम जो भी है आपका। डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है, आप यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ करेंगे। मैं कोई भी चूज़ कर रहा हूँ रैंडमली, आपने चूज़ करना है और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देंगे। उसके बाद आता है परमानेंट एड्रेस या करस्पॉन्डेंस एड्रेस। ये आपका एड्रेस है जहाँ पे अगर आप सेलेक्ट होते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स कहाँ पे आएंगे, तो आपने वो करना है। पोस्टल कोड आपका क्या है, 123 आप लिखेंगे। अगर आपको नहीं पता तो आप गूगल से देख सकते हैं।
हाउस नंबर क्या है आप देखेंगे, ब्लॉक हाउस जो भी है आपके पास आप उसको चूज़ करेंगे। यहाँ पे नहीं आ रहा, यहाँ पे नंबर बताएंगे 1 2 3 4 5। वैसे ये कंपलसरी नहीं है, मेन पार्ट ये है पोस्टल एड्रेस, अगर आपके पास नहीं है तो आपने इनको ब्लैंक छोड़ देना है। अब यहाँ पे एड्रेस आप बताएंगे, फॉर एग्जांपल लाहौर ABC blah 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 जो भी आपका है वो बताएंगे। कंट्री रीजन कौन सा है, पाकिस्तान। और आपको बताता चलता हूँ जहाँ पे स्टैरिक लिखा होता है वो कंपलसरी पार्ट होता है, जहाँ स्टैरिक नहीं होता वो कंपलसरी नहीं होता। होम एड्रेस का आप यहाँ पे टेलीफोन नंबर लिखेंगे, फॉर एग्जांपल 92 हमारा कंट्री कोड है, 333 1234567, जो भी ये आप अपना मोबाइल नंबर लिख देंगे अगर आप देना चाहें। आप ये भी देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने ईमेल एड्रेस भी देना है abc@gmail.com, मुझे लगता है शायद ईमेल आएगी, अगर ना भी आए तो आपने इसको देख लेना है, आपने इसको ईमेल देनी है। ये थी जनरल इन्फॉर्मेशन जो हो सकता है आप लोगों ने देख ली हो। आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। You must be at least 12 years to apply. Oh my age का डिफरेंस आ गया। चले मैं यहाँ पे ईयर्स को चूज़ करता हूँ, sorry, back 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 back, okay. तो अब हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो आपने अपनी एज सही लिखनी है जो आपके, ये मैंने आपको बताने के लिए रैंडमली चूज़ की। तो आप Singaporean postal code invalid, oh shit, provide only one address, other Singaporean or foreign, do not provide both. तो ये फॉर सिंगापुरियन, और सॉरी ये सिंगापुरियन के लिए, हम सिंगापुरियन नहीं है तो हम जो है क्या बोलते हैं फॉरेन में आते हैं, तो आप फॉरेन पे इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट देखें, जैसे ही अब हमने नेक्स्ट किया तो अब ये नेक्स्ट हो रहा है, वो मेरे से गलती से मैंने सिंगापुरियन में डाल दिया, तो आप लोगों ने इसका ख्याल रखना है। तो अब यहाँ पे आ गया चॉइसेस, आपने चॉइसेस करनी है कि अंडर ग्रेजुएट्स कौन कौन से आपने प्रोग्राम चूज़ करना है। तो फर्स्ट चॉइसेस में आपका कौन सा होगा ये देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत लंबी लिस्ट है यहाँ पे प्रोग्राम्स की, अकाउंटेंसी से लेके बायो इंजीनियरिंग से related, biological sciences, chemical, chemistry, computer, कोई भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं अपनी चॉइसेस के मुताबिक। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, आपके पास फिफ्थ चॉइसेस की यहाँ पे ऑप्शन है। आप यहाँ से 5 चॉइसेस, अपने मिनिमम आप 1, मैक्सिमम आप 5 चॉइसेस कर सकते हैं अपने इंटरेस्ट के मुताबिक। तो आपने ये 5 चॉइसेस कर ली हैं। अब आप इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। दोबारा से आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास नेक्स्ट सेक्शन आएगा, वो क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में आप बताएंगे। Please indicate your academic status, still studying or just completed high school or just received final result, completed high school and currently university student, जो भी आपका स्टेटस है आप इसको चूज करेंगे। Please indicate your high school qualification.
Still studying or still graduates not more than 3 months ago, the results will be available has just been released। जब आपको आपका रिजल्ट मिला है, आप जो है उस रिजल्ट को यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे। मीन्स कब आपको आपका रिजल्ट मिला या आप ग्रेजुएट हुए। Please indicate your high school qualification, आपकी हाई स्कूल क्वालिफिकेशन क्या थी आप यहाँ से चूज़ करेंगे। पाकिस्तान, और यहाँ पे सर्च का ऑप्शन नहीं है, ये रहा Pakistan high school certificate, Pakistan यहाँ पे आ गया है। तो आप यहाँ से study stream in high school, commerce थी या साइंस थी, आप वो चूज़ करेंगे। और यहाँ पे आप नेम ऑफ हाई स्कूल का यहाँ से चूज़ करेंगे जो भी आपकी है। यहाँ पे मलेशिया आया हुआ है, देखें पाकिस्तान का आया हुआ है, institute of management and science, यहाँ पे एक दो ही आए हुए हैं, तो आपने अदर पे क्लिक करना है। अदर पे क्लिक करने के बाद जो है वो यहाँ से आपसे पूछेगा, ये देखें आपका स्कूल नेम क्या है, फॉर एग्जांपल ABC, आपका स्कूल एड्रेस क्या था ABC आप बताएंगे, कंट्री रीजन क्या था पाकिस्तान। ओके, आपने ये करना है। उसके बाद यहाँ पे आता है give national high school examination, you must be able to provide certificate photocopies of result slip showing grades provided। तो यहाँ पे आपने अपने ग्रेड्स बताने हैं, सब्जेक्ट वाइज आप चूज़ करेंगे। एग्जाम ईयर आपने कब दिया, 2020 में हुआ, तो आप यहाँ से सब्जेक्ट चूज़ करते हैं कौन कौन से थे आपके, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश, जो जो भी आपने पढ़े आप चूज़ करेंगे। और यहाँ पे आप अपने ग्रेड्स बताएंगे वन बाय वन के A1, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। फॉर एग्जांपल अगर आपने क्या कहते हैं मार्क्स बताने हैं तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि जी 150, 105 जितने भी थे ग्रेड बताने हैं तो A1 A0 आप वो बता देंगे। उसके बाद जो है आप नेक्स्ट चले जाएंगे। तो मैं यहाँ पे 1 चूज़ कर लेता हूँ ताकि हमारी आगे जा सके। Grade up marks obtain, grade divide by marks obtain, maximum marks best grade। तो यहाँ पे आपने बताना है कि ग्रेड फॉर एग्जांपल आपका है ए ग्रेड, या जो आपने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो थे 100, तो यहाँ पे जो मैक्सिमम ग्रेड था वो ए, जो मैक्सिमम मार्क्स है वो थे 120। ये मैंने आपको एग्जांपल दी। आपने इसको करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे रीड करेंगे additional education required, is physics one of the subject in your blah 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 level high school exam। क्या फिजिक्स आपके एग्जाम में था? Yes. Physics at blah blah blah, ये ईयर आपका कौन सा था, कब कब आपने पढ़ी और ग्रेड आपका क्या आया। फॉर एग्जांपल आप 9th 10th में पढ़ते हैं तो आपने हाईएस्ट का डाल देना है। ऐसे ही आपने मैथमेटिक्स का यहाँ पे डाल देना है। चाइनीज़ आपको आपने नहीं किया, आपने इसको छोड़ देना, ये कंपलसरी नहीं है। तो ये जस्ट आपको एग्जाम्पल के लिए बता दिया गया कि आपने क्या करना है, क्योंकि ये बड़े इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होते हैं। इसके बाद एडिशनल एजुकेशन इन्फॉर्मेशन एनी, अगर आपके पास कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो आप ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो है आपने सेट का टेस्ट दिया हुआ है या इसके अलावा कोई टेस्ट है तो आप बता सकते हैं। यहाँ पे list of documents your school is forwarding, इसको आपने रीड आउट कर लेना है एहतियात से कि कहीं पे कोई मिसिंग तो नहीं, लेकिन ये कुछ ऐसा नहीं है कि आपको समझना है, ये बस इंस्ट्रक्शंस है, आपने इसको फॉलो करते हुए नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपके पास आ गई हैं अचीवमेंट्स। क्या आपके पास कोई अचीवमेंट्स हैं? फॉर एग्जांपल, क्या आपने कोई Scholarships विन किया, क्या आपने कोई कंपटीशन विन किया, क्या आपने कोई पोजीशन ली 9, 10th, 8th जो भी है आपकी, कुछ अगर आपके पास अचीवमेंट्स हैं कोई स्पोर्ट्स में, करिकुलम एक्टिविटीज़ में या नॉन करिकुलर एक्टिविटीज़ में, तो आपने वो इसको बता देना। अगर नहीं है तो आपने इसको ब्लैंक छोड़ के और नेक्स्ट पे चले जाना है। नेक्स्ट पे चले जाने के बाद आपके सामने आ गया अदर इन्फॉर्मेशन, जिसके अंदर आपसे पूछा है I do not wish to apply for tuition grant, I understand that I will not subsidize, I wish to apply for tuition grant. आपने इस पर भी क्लिक कर देना ताकि आपको ट्यूशन ग्रांट भी मिल सके। Scholarship के लिए आप सेपरेटली अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए उन्होंने पूछा हुआ लैंग्वेज के लिए TOEFL, SAT, IELTS, PTE, ACT जो भी application, have you applied for NC previously, no, आपने इस पर नो पे क्लिक करना। तो ये डिटेल आप देंगे, जो भी आपने टेस्ट दिया हुआ है इनमें से आप उसकी यहाँ पे डिटेल बताएंगे। ओके, इसके बाद यहाँ पे आपके पास आ गया how did you learn, यही है सिंपल। उसके बाद क्या होगा, आपने इसको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद सिंपल जो है आपसे क्वेश्चंस, ये देखें ये जो इंग्लिश वाला है मैं आपको बताता हूँ कि ये कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आपने इसको ब्लैंक छोड़ देना है। Do you have any past or current physical health? No. Are you currently studying in private institutions in Polytech? No. Have you previously studied? Are you currently NUT? No. ठीक है ना। देखिए मैंने आपको जैसे ही बताया कि वो कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास कोई टेस्ट हैं आइट्स टफल वगैरह तो ठीक नहीं है तो आप उनको ब्लैंक छोड़ देना है। यहाँ पे अपना पासवर्ड रखते हैं, जो भी आप I hereby declare that information provided blah blah blah, आप इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो है आप इस पर क्या कहते हैं अपना पासवर्ड देते हैं। पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू से क्या होगा कि वो आपको आपकी एप्लीकेशन दिखा देगा जो आपने फिल की। अगर कहीं पे मिसिंग है, कोई चीज़ रह गई है तो आप उसको फिल कर सकते हैं। अगर नहीं तो एट the end आपके पास ऑप्शन आएगा कि सबमिट, तो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। उसके बाद जो है आपने क्या कहते हैं एप्लीकेशन फ़ी को पे करना है। एप्लीकेशन फ़ी के लिए आपके पास एक इलेक्ट्रॉनिकली ईमेल आएगी इनकी तरफ से, या आपको एट the end required किया जाएगा कि अपनी एप्लीकेशन फ़ी को आप पे करें। तो उसके बाद जब आपको एडमिशन ऑफर यूनिवर्सिटी कर देगी, मीन्स आपने इसको अप्लाई कर दिया, अप्लाई करने के बाद अब आपने वेट कर रहे हैं कि कब एडमिशन आता है, क्योंकि आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल को लॉगिन करने के बाद।
तो आपके पास स्टेटस चेक करते हैं, जब आपको एडमिशन ऑफर हो जाता है then आपने इस लिंक पे क्लिक करने के बाद Scholarship के लिए अप्लाई करना है। मींस आपने वहाँ पे Scholarship ग्रांट भी चूज़ की, लेकिन यहाँ पे आने के बाद आपने Scholarship के लिए अप्लाई करना है। इसके लिए क्या करेंगे, आपने अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे लिखेंगे, वही एप्लीकेशन नंबर जो आपको ऑफर लेटर में या आपके ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल में आपको ऑफर किया जाएगा। आपका जो लॉगिन नंबर होगा वो होगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी और आप ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप इस एप्लीकेशन को फिल कर सकेंगे। ये सिंपल सी एप्लीकेशन होगी, मीन्स आपसे जनरल डिटेल पूछी होगी, आपसे पूछा होगा Scholarship के लिए अप्लाई करना है नहीं करना, आप येस नो पे क्लिक करेंगे और जो है सबमिट कर देंगे। That's it. ये था कंप्लीट प्रोसीजर इस scholarships in Singapore for undergraduates international students के लिए, चाहे वो इंडियन हो, पाकिस्तान से हो या किसी भी कंट्री से हो, उनका कंप्लीट प्रोसीजर ये है अप्लाई करने के लिए। आपको किसी एजेंट्स करने से राब्ता नहीं है, आपको किसी एजेंट से या कंसल्टेंट से राब्ता करने की ज़रूरत नहीं है। एट the and आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि Careers Help Desk के सोशल प्लेटफॉर्म फेसबुक, यूट्यूब या वेबसाइट, या इसके अलावा ट्विटर पे है, या इसके अलावा लिंक्डइन पे है, या इसके अलावा जो है इंस्टाग्राम पे जो भी पेजेस हैं उनको सब्सक्राइब करना और ज्वाइन करना ना भूलिएगा, क्योंकि यही वो प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट किसी भी वजह के बगैर आप लोगों को प्रॉपर गाइडलाइन प्रोवाइड करता है। और आप लोगों से दुआ होगी, आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि दुआओं में याद रखिएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।